आज हम बनाएँगे साउथ इंडियन स्पेशल नारियल की चटनी। ये झटपट बनके तैयार भी हो जाती है और ये सभी की बहुत ही ज़्यादा फेवरेट भी होती है। इसे आप इडली, डोसा, वड़ा किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने यूज़ किया है हाफ़ नारियल। इसे मैंने तीन से चार घंटे पहले भिगो के रख दिया था। आप चाहें तो कच्चा नारियल भी यूज़ कर सकते हैं। अब हमें लेना है एक मिक्सर जार। इसमें मैं सारे नारियल को ऐड कर दूँगी। अब हम इसमें ऐड करेंगे हरा धनिया, जिसे मैंने अच्छी तरह से धो के वॉश कर लिया था। इसके बाद हमें इसमें ऐड करना है हरी मिर्च। यहाँ पे मैंने तीन से चार हरी मिर्च ऐड कर दी हैं। आप जितना तीखा खाना पसंद करते हैं, कम या ज़्यादा, आप उसी के अकॉर्डिंग हरी मिर्च डाल सकते हैं। इसके बाद मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं दस से बारह करी पत्ते। अब इस चटनी को क्रीमी टेक्सचर देने के लिए यहाँ पे मैंने इसमें ऐड किया है वन टेबल स्पून दही और इसके बाद मैंने इसमें ऐड किया है दो टेबल स्पून रोस्टेड मूंगफली दाना, जिसे मैंने हल्का सा रोस्ट कर लिया था और इसके छिलकों को हटा दिया था। इसके बाद चटनी को थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए यहाँ पे मैंने यूज़ किया है हाफ लेमन, जिसे मैं चटनी में निचोड़ दूँगी। अब हमें इसमें ऐड करना है पानी। तो इस टाइम मैं इसमें हाफ कटोरी पानी ऐड कर रही हूँ। अब हम इसका एक पेस्ट तैयार करेंगे। तो अभी मुझे चटनी थोड़ी सी ड्राई लग रही है तो मैं थोड़ा सा पानी इसमें और ऐड करूँगी। इसके बाद पानी डालने के बाद चटनी को मैंने एक बार और ग्राइंड कर लिया है। तो देखिए चटनी हमारी पिस के तैयार हो चुकी है। इसका टेक्सचर कुछ इस तरह से है। अब हम इसका तैयार करेंगे एक स्पेशल तड़का। यहाँ मैंने लिया है एक तड़का पैन। गैस फ्लेम कर लेंगे ऑन। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबलस्पून ऑयल। इसको हम गर्म होने देंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे दो साबुत लाल मिर्च, एक हरी मिर्च ऐड करेंगे जिसे मैंने लंबाई से कट कर लिया है। इसको हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टेबल स्पून राई। राई को हम थोड़ा सा चटकने देंगे। आठ से दस करी पत्ता ऐड कर देंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टेबल स्पून वाइट तिल। आप चाहें तो इस टाइम इसमें उड़द की दाल भी ऐड कर सकते हैं। इसके बाद हम एक स्पून से इसको थोड़ा सा चला लेंगे। तो लीजिए नारियल चटनी का हमारा तड़का तैयार हो चुका है। इसके बाद जो हमने चटनी बनाई है उसमें ये तड़का हम लगा देंगे। तो देखा आप सभी ने नारियल की चटनी को बनाना कितना आसान है और ये झटपट बनके तैयार भी हो जाती है। I hope ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। Thank you friends for watching this video. Bye bye.